बिना Pen Tablet के सिर्फ पेपर और पेन से कैसे आप टीचिंग वीडियोस बना सकते हैं, ये पिछले वीडियो में हम देख चुके हैं। इस मेथड में पेपर को कैप्चर करने वाला जो कैमरा है उसे कैसे सेट करना है, OBS में कैसे कनेक्ट करना है, ये समझेंगे हम आज के वीडियो में। Hello everyone, this is Nidhi and I welcome you to the channel. सबसे पहले तो जो फ़ोन है जिसे हम कैमरे की तरह यूज़ कर रहे हैं उसे हम इस स्टैंड पर सेट करेंगे जिसे हम बोलते हैं सीजर आर्म, और जनरली ये माइक स्टैंड का काम करता है। दूसरी चीज़, फ़ोन को आपको लैंडस्केप मोड में रखना है, पोर्ट्रेट में नहीं रखना है, जिससे कि वो पूरे पेपर को प्रॉपरली कैप्चर कर पाए। और कैमरे के लिए आप जो बैक फेसिंग कैमरा है उसे यूज़ करें, जिससे कि जो वीडियो क्वालिटी है वो प्रॉपर आए। यदि आप फ्रंट फेसिंग कैमरा यूज़ करेंगे तो हो सकता है आपको मिरर इमेज देखने को मिले और जो वीडियो क्वालिटी है वो भी उतनी अच्छी ना हो। अब ये जो फ़ोन कैमरा है इसे OBS में कनेक्ट करना है तो उसके लिए आपको यूज़ करना होगा कुछ एप्लीकेशंस को, जैसे कि Iriun webcam, Droid Cam या फिर Epoch Cam। और इन एप्लीकेशंस को वाईफाई की हेल्प से कनेक्ट किया जाता है आपके लैपटॉप से। बस जब आप इन्हें यूज़ करें तो अपने फ़ोन में और लैपटॉप में दोनों में इन एप्लीकेशंस को आपको ओपन करके रखना है और दोनों ही एप्लीकेशंस सेम वाईफाई नेटवर्क से कनेक्टेड हों। तो ये कुछ एक चीज़ों का आपको ध्यान रखना है जब भी आप इस तरह से फ़ोन कैमरे को यूज़ करें अपने पेपर को कैप्चर करने के लिए। बाकी का जो प्रोसेस है वो मैंने इस वीडियो में ऑलरेडी कवर किया है। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है, make sure you go and watch this video. तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में।